बिग बॉस 13 में प्यार की शुरुवात हो चुकी है घर के अंदर बहुत सारे कॉंटेस्टेंट इस उमीद में आये थे क्योंने सच्चे प्यार की तलाज घर के अंदर पूरी हो जाएगी ऐसे में बिग बॉस के घर में दो ऐसे दिल करीब आ रहे हैं जो एक ही शो में पती-पत्नी का किरदान निभा चुके हैं ये दोनों कांडेस्टेंट कोई और नहीं भलकि सधात, शुकला और रश्मी देश आई ही हैं हाल ही में शो का एक प्रोमो वीडियो सामने आया है जिसमें रश्मी और सधार्थ की नजदी कियां बढ़ रही हैं मंगलवार को एपिसोड में घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेशन की पहली प्रक्रिया हुई इस प्रक्रिया में दो लड़कियों को अपना फोटो लगा, एक दिल लड़कों को दीना था ऐसे में देबलीना भटचाल और आरती सिह, दोनों अपना दिल सधार्थ को देती हैं वही शेहनाज ने अपना दिल अऑ्बु मलिक को दिया और बाकी सबी लड़कियों ने अपना दिल पारस छाबडा को दिया बाद में ट्विस्ट आया कि लड़कों को मिले सबी दिलों में से सिर्फ एक दिल को लड़की अपने पाथ रख सकते हैं बाकी सारी लड़कियों को नॉमिनेट करना था ऐसे में पारस ने सिर्फ माहिरा को बचाया वहीं जब सिधार्थ का नंबर आया तो उन्होंने देवलीना और आर्थी में से आर्थी को चुना इसका कारण दिया कि वो आर्थी सिह को घर में आने से पहले से जानते हैं बिग बॉस 13 में आने से पहले रश्मी और सिधार्थ सीरियल दिल से दिल तक में नज़र आये थे बिग बॉस में ये दोनों बैड साजह कर रहे हैं हलाकि रश्मी को सिधार्थ के साथ बैड साजह करने में आपत्ती भी हुई थी घर में जैसे ही सिधार्थ ने एंट्री ली थी तो रश्मी ने कहा था कि क्या हम एक ही बैट पर सोऊंगे रश्मी ने ऐसा करने से इंकार कर दिया था तब सिधार्थ ने कहा कि ये बिग बॉस का नियम है और ऐसा करना पड़ेगा और अब दोनों के बीच नस्दीक्या बढ़ती हुई देखी जा रही है क्योंकि जब बिग बॉस का नया टास्क हो रहा था उसमें सिधार्थ को जब टॉर्चर किया जा रहा था तो सिधार्थ को टॉर्चर करती हुई देख रश्मी को काफी बुरा लग रहा था और रश्मी वहां रो भी पड़ी थी Subscribe our channel and press the bell icon for more updates